बुक डिस्ट्रीब्यूशन है it is very very important. तो इसलिए हमें इन बुक्स को पढ़ना भी चाहिए और इनको बांटना भी चाहिए। एक समय प्रभुपाद जी देखा, एक भक्त ने, उसने यहाँ तक बुक्स ली हुई थी, उसने डिस्ट्रीब्यूशन के लिए जा रहा था, तो प्रभुपाद जी ने उसमें से एक बुक निकाली। प्रभुपाद ने कहा इस बुक में क्या दिया है? कहता वो श्री प्रभुपाद मैं इनको बांटता हूँ, पढ़ता नहीं हूँ। प्रभुपाद जी ने बोला पहले मैंने बुक्स लिखी हैं भक्तों के पढ़ने के लिए, उसके बाद लिखी हैं बांटने के लिए। अगर भक्त लोग पढ़ेंगे ही नहीं तो फिर, तो इसलिए भक्तों को चाहिए कि भक्त पढ़ें भी, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखो पता क्या, even a salesman point of view से भी देखें ना, अगर आपको अपने माल का नहीं पता, आप उसको बहुत हृदय से नहीं बेच पाओगे। तो आप एट द मैक्स बोल दोगे ले लो गीता ले लो, या क्या करें, रसराज बाबू और के बेस वालों ने मेरे को पूरा कार्टून पकड़ा दिया है, हम तो कार्टून ही बन गए कार्टून बांटते बांटते। तो फिर ना आप करोगे तो बड़े बोझिल भाव से करोगे, अरे फंस गए यार, क्यों आता है दिसंबर का महीना ये ना, फिर अब वो कार्टन पकड़ा देंगे फिर, और हम बोलते हैं पचास, कहते हैं नहीं सौ, सौ भगवद गीता बांटना, लोगों के आगे हाथ फैलाना, हो क्या लेकिन क्या करें, हर साल ये नवंबर दिसंबर का महीना आता है और फिर हमको फंसा देते हैं हरे कृष्णा डिवोटीज। तो आपको ये कार्य बोझिल लगेगा, लेकिन अगर आपने बुक्स पढ़ी हुई है ना तो आपको ये कार्य बोझिल बिल्कुल नहीं लगेगा, बल्कि आपके लिए एडवेंचर होगा। कई ऐसे डिवोटीज हैं जो मैराथन के बाद भी डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं, क्या प्रभु जी ऐसा रोमांच लाइफ में हमने कभी एक्सपीरियंस नहीं किया, क्योंकि कब कौन आपको क्या रिस्पॉन्स देगा, अच्छा देगा बुरा देगा, कुछ नहीं पता। सरफेस पे देख करके आप नहीं पहचान सकते।